Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 300 बेस्ट Current Affairs के MCQs का पार्ट सेकंड, जिसमें हम 16 से लेकर 31 मई 2020 तक Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs बनते होंगे उनको डिटेल में कवर करेंगे। क्योंकि आप सभी को पता है हमने एक सीरीज स्टार्ट की थी 300 बेस्ट Current Affairs की। हर मंथ के हम 300 बेस्ट Current Affairs जो बनते हैं उनको दो वीडियो में कवर करते हैं। ये है पार्ट सेकंड। इसके पार्ट वन ने हमें हमने कवर किए थे 1 से लेकर 15 मई 2020 तक Current Affairs के इंपॉर्टेंट MCQs। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप फर्स्ट पार्ट भी देख सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्ट आप उस वीडियो को देख सकते हो। ये वीडियो सीरीज़ बाइलिंगुअल रहेगी, यानी कि जो क्वेश्चंस की लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश होगी और जो एक्सप्लेनेशन होगी वो हिंदी में होगी। आप अपने कंफर्ट के हिसाब से समझ सकते हो। चाहे आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप किसी नेशनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जिसमें भी Current Affairs के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, Current Affairs का क्वेश्चन आपको इस सीरीज से बाहर नहीं मिलेगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस सीरीज़ को शेयर जरूर करें। अब ज़्यादा विलंब ना करते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो सेंटर है इनके द्वारा एक न्यू बॉडी का गठन किया गया है राइस का एक्सपोर्ट में प्रमोशन करने के लिए, यानी चावल का प्रमोशन करने के लिए एक्सपोर्ट में ये इन्होंने एक बॉडी का गठन किया है। इसका नाम इन्होंने रखा है REPF। ये स्टैंड क्या करता है? ये REPF stand करता है राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फर्म। इन्होंने पूछा है P की फुल फॉर्म क्या है? P स्टैंड करता है प्रमोशन। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन प्रमोशन। सेकंड क्वेश्चन देखिए, जो डॉक्टर हर्षवर्धन हैं इन्होंने पार्टिसिपेट किया है जो बत्तीसवीं कॉमनवेल्थ हेल्थ मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई थी उसमें ये जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ हैं वो कितने हैं, यानी कॉमनवेल्थ जो नेशंस हैं वो कितने मेंबर्स हैं। इसमें टोटल मेंबर्स हैं 54। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 54। जो फिफ्टी फोर्थ मेंबर बना था वो बना था मालदीव्स, यानी लेटेस्ट जो मेंबर बना था कॉमनवेल्थ का वो बना था मालदीव्स। इसके अलावा थीम भी याद रखिए, delivering a coordinated Commonwealth Covid उन्नीस रिस्पॉन्स, ये है थीम इस समिट का। थर्ड क्वेश्चन देखिए, जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, इन्होंने पार्टिसिपेट किया है जो फॉरेन मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई थी शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, उसमें पार्टिसिपेट किया है डॉक्टर एस जयशंकर ने। ये हुई कहाँ थी? ये हुई थी रशिया में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन रशिया। रशिया की कैपिटल है मॉस्को और करेंसी है रूबल और प्रेसिडेंट हैं Vladimir Putin, Vladimir Putin. Next question देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन, किस स्टेट के द्वारा एक मतीर समृद्धि स्कीम को लॉन्च किया गया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option West Bengal. West Bengal की कैपिटल है कोलकाता और सीएम है ममता बनर्जी और गवर्नर है केसरीनाथ त्रिपाठी, केसरीनाथ त्रिपाठी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, किस मेजर को एक अवार्ड दिया गया है? ये अवार्ड है GM Hiranandani memorial rolling trophy 2020 के लिए किसे मिली है? ये मिली है मेजर अक्षय कुमार को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन मेजर अक्षय कुमार को ये ट्रॉफी दी गई है रिसेंटली 2020 के लिए।
Robert Azevedo जो हैं इन्होंने रिजाइन किया है अपनी पोस्ट से। ये चीफ थे किस ऑर्गेनाइजेशन के? ये चीफ थे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के। राइट आंसर इस क्वेश्चन का D option world trade organisation. इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जिनेवा में। जिनेवा में ही हेडक्वार्टर है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो चीफ हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, वो हैं टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम ये इथोपिया देश से हैं, इथोपिया देश से हैं टेड्रोस अधानोम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवन्थ नंबर क्वेश्चन। टेंसेंट जो है ये एक चाइना की एक टेक जाइंट कंपनी है। इसके द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया है। ये सौ से ज़्यादा देशों में लॉन्च किया गया है। इस ऐप का नाम क्या है? इस ऐप का नाम है वूव मीटिंग। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन वूव मीटिंग। ये जो वूव मीटिंग है ये मेनली कोविड उन्नीस के कारण लॉन्च किया गया है, यानी लॉकडाउन के दौरान इस ऐप को लॉन्च किया गया है। मेनली कंपनीज के लिए लॉन्च किया गया है, जिनकी मीटिंग्स मीटिंग्स वगैरह होती हैं उनके लिए मेनली इन्होंने लॉन्च किया है। इसमें आप अप्रॉक्सीमेटली दस हज़ार मिनट जो हैं वो free of cost meeting attend कर सकते हो, दस हज़ार मिनट की मीटिंग। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए ये बिल्कुल free of cost app. Next question देखिए, who visited the National Centre for Disease Control and dedicated the Cobas 1800 testing machine to the nation. यानी किसके द्वारा विजिट किया गया था National Centre for Disease Control में, और इन्होंने एक देश को अर्पित की है कोबास 1800 टेस्टिंग मशीन। ये देश को इन्होंने अर्पित की है। ये किसने की है रिसेंटली? इसको रिसेंटली अर्पित किया है डॉक्टर एस डॉक्टर हर्षवर्धन ने। यानी राइट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन डॉक्टर हर्षवर्धन। ये हमारे इंडिया के हेल्थ मिनिस्टर हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है Chandni Chowk, New Delhi. Next question देखिए, जो Indian Council for Cultural Relations है इनके द्वारा एक न्यू सॉन्ग रिलीज किया गया है, लॉन्च किया गया है यूनाइटेड वी फाइट। इसको रिसेंटली कंपोज किया है किसने? इसको रिसेंटली लिखा और कंपोज किया है जो एल्वर्स ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो एल्वर्स जो हैं इनके द्वारा इस सॉन्ग को रिसेंटली लिखा गया है और कंपोज किया गया है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन जो एल्व्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दस number question, Who has been nominated by the National Rifle Association of India for the Khel Ratna, the country's highest sporting honor? यानी जो National Rifle Association of India है इनके द्वारा एक खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। ये किसे दिया गया है? ये देश का हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है। ये किसको दिया गया है रिसेंटली? ये दिया गया है अंजुम मोदगिल को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन अंजुम मोदगिल। ये जो अंजुम मोदगिल हैं ये एक इंडिया के काफ़ी फेमस शूटर हैं, ये भी याद रखिए आप। इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल पंद्रह मई को मनाया जाता है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन पंद्रह मई। इसका थीम है families in development, families in development. Which bank has approved one billion accelerating India Covid उन्नीस सोशल प्रोटेक्शन रिस्पॉन्स प्रोग्राम? यानी किस बैंक के द्वारा एक बिलियन डॉलर का जो लोन है इंडिया के लिए अप्रूव किया गया है एक्सेलरेटिंग इंडिया जो कोविड उन्नीस बीमारी है इसके चलते हुए ये सोशल प्रोटेक्शन रिस्पॉन्स प्रोग्राम के लिए लॉन्च किया है। ये किसने रिलीज़ किया है ये अमाउंट? ये रिसेंटली अप्रूव किया है वर्ल्ड बैंक ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option World Bank. World Bank और आईएमएफ दोनों का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में और इसके प्रेसिडेंट हैं David Malpass. David Malpass.
Next question देखिए, कौन सा देश है जो फर्स्ट देश बना है यूरोप में कोरोना वायरस फ्री, यानी पहला देश कौन सा बना है कोरोना वायरस फ्री? ये कंट्री है स्लोवेनिया। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन स्लोवेनिया। स्लोवेनिया को आपको कंफ्यूज नहीं करना है स्लोवाकिया के साथ, ये दोनों अलग अलग देश हैं। स्लोवेनिया की जो कैपिटल है वो है ल्यूब्लियाना, ल्यूब्लियाना ये है कैपिटल ऑफ स्लोवेनिया। और स्लोवाकिया जो है इसकी जो कैपिटल है वो है ब्राटिस्लावा, ब्राटिस्लावा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following has acquired virtual reality startup Next VR for hundred million dollar, यानी किसके द्वारा एक वर्चुअल रियलिटी स्टार्टअप है नेक्स्ट वीआर, इसको हंड्रेड मिलियन डॉलर्स में एक्वायर किया गया है। इसको रिसेंटली एक्वायर किसने किया है? इसको एक्वायर किया है रिसेंटली एप्पल कंपनी ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन एप्पल। एप्पल के जो सीईओ हैं वो है Tim Cook, Tim Cook. Next question देखिए, फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन, पंद्रह नंबर क्वेश्चन, भवानी चरण जो हैं इनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली, इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था किस ईयर में? इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2018 में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 2018। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, ये इंडिया के काफ़ी फेमस फ्रीडम फाइटर थे, इंडिया के काफ़ी फेमस ये एक फ्रीडम फाइटर थे भवानी चरण, इनकी मृत्यु हुई है मई 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोलह number question, in partnership with which of the following has the tribal affairs minister Arjun Munda has launched the goal going online as leaders programme, यानी किसके साथ मिलकर अर्जुन मुंडा जो हैं ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर, इनके द्वारा एक गोल इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है, प्रोग्राम को लॉन्च किया गया है गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स। किसके साथ मिलकर इन्होंने लॉन्च किया इसको? इसको लॉन्च किया इन्होंने फेसबुक के साथ मिलकर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन फेसबुक। फेसबुक के जो सीईओ हैं वो हैं Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg. Next question देखिए, जो हमारे राजनाथ सिंह जी हैं डिफेंस मिनिस्टर, इनके द्वारा कमीशन किया गया है आईसीजीएस सेकेट, और इसके साथ साथ इन्होंने दो इंटरप्रेटर बोट्स जो हैं वो भी अर्पित किए हैं यहाँ पे। ये कहाँ पे किया है इन्होंने? सी चार सौ पचास और सी चार सौ इक्यावन, ये इन्होंने कहाँ पे किए हुए हैं? ये किए किए हैं इन्होंने गोवा में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, गोवा में इन्होंने कमीशन किए हैं आईसीजीएस सेकेट और दो इंटरसेप्टर बोट्स सी चार सौ पचास और सी चार सौ इक्यावन, इसीलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Goa. Next question देखिए, जो डिफेंस मिनिस्टर हैं हमारे राजनाथ सिंह, इनके द्वारा एक अप्रूव किया गया है एक प्रोग्राम DTIS। DTIS में जो टी की फुल फॉर्म है वो क्या है, इसकी पूरी फुल फॉर्म याद रखिए, डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम। इन्होंने पूछा है टी की फुल फॉर्म, तो टी स्टैंड करता है टेस्टिंग। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन टेस्टिंग। इसकी पूरी की पूरी फुल फॉर्म जो है वो याद रखिए, डिफेंस टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम। इसके अलावा हमारे डिफेंस मिनिस्टर जो हैं वो हैं राजनाथ सिंह, इनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है लखनऊ, लखनऊ है कैपिटल ऑफ यूपी।
Next question देखिए 19 number question, landing craft utility ship Inclu L fifty seven was commissioned into Indian Navy and Port Blair in May 2020. The ship is capable of carrying how many troops? यानी एक यूटिलिटी शिप है जिसका नाम है इनक्लू एल फिफ्टी सेवन, इसको कमीशन किया गया है इंडियन नेवी को, यानी इंडियन नेवी को सौंपा गया है पोर्ट ब्लेयर में। ये कितने ट्रूप्स को ले आने के लिए इसकी कैपेबिलिटी है? ये ले आ सकती है अप्रॉक्सीमेटली 180 ट्रूप्स। इसलिए राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन, 180 से सैनिक जो हैं वो इस शिप में जा सकते हैं, ये याद रखिए 180 ट्रूप्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी स्टेट है जिसने अपना फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया है 16 मई को, यानी किस स्टेट का स्टेटहुड डे होता है 16 मई को? इस दिन स्टेटहुड डे होता है सिक्किम का। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन, सिक्किम का फाउंडेशन डे होता है 16 मई को, क्योंकि जो सिक्किम है ये नया राज्य बना था 16 मई 1975 को। 16 मई 1975 को फाउंडेशन डे होता है, स्टेट डे होता है सिक्किम का, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का D option Sikkim. Next question देखिए, इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट कब ऑब्जर्व किया जाता है हर साल? इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 16 मई को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 16 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो देवेश रॉय हैं इनकी मृत्यु हुई रिसेंटली, इनको साहित्य अकादमी अवार्ड दिया गया था किस नॉवल के लिए, यानी इनको किस नॉवल के लिए साहित्य अकादमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था? इनको ये अवार्ड दिया गया था फॉर the Teesta Parer Britanno, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन, तीस्ता परेर ब्रिटांटो के लिए इनको साहित्य अकादमी से अवार्ड के सम्मानित किया गया था, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जी ट्वेंटी की जो वर्चुअल ट्रेड और इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई थी उसमें इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से? इसमें इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया था पीयूष गोयल ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन पीयूष गोयल। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए 22 नंबर क्वेश्चन में ये बंगाली राइटर थे जिनकी मृत्यु है रिसेंटली। आपसे पूछा जा सकता है ये किस लैंग्वेज के राइटर थे, उसका आंसर होगा बंगाली राइटर, ये भी याद रखिए। ये थे पीयूष गोयल जिनके द्वारा पार्टिसिपेट किया था जी ट्वेंटी की जो वर्चुअल ट्रेड और इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। इसी राइट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन पीयूष गोयल, ये हमारे इंडिया के रेलवे मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 24 number question, the AYUSH ministry and the C S I R are working together on validating which AYUSH formulation against Covid उन्नीस, यानी आयुष मिनिस्ट्री जो है और सी I S R इन दोनों के द्वारा मिलकर एक वैलिडेटिंग एक आयुष फॉर्मुलेशन लॉन्च किया गया है, यानी रिलीज़ किया गया है, इसे कोविड उन्नीस से लड़ा जा सकता है। ये कौन-कौन से दो, अ, जो हैं ये इन्होंने लॉन्च किए हैं रिसेंटली। ये दो प्रकार के हैं, अ, अश्वगंधा और, अ, यष्टि मधु। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का all A B and C, यानी अश्वगंधा, अ, यष्टि मधु और आयुष सिक्सटी फोर, इन तीनों के द्वारा लॉन्च किया गया है आयुष मिनिस्ट्री और सी एस आई आर के द्वारा। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option all A B and C. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो आयुष मिनिस्ट्री है इसके जो मिनिस्टर हैं वो हैं श्रीपद येसो नायक, श्रीपद येसो नायक, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नॉर्थ गोवा।
कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा एक राजीव गांधी किसान न्याय योजना को लॉन्च किया गया है 21 मई 2020 को? ये फॉर्मर जो प्राइम मिनिस्टर थे राजीव गांधी, इनकी डेथ एनिवर्सरी होती है, इसके उपलक्ष्य में इन्होंने ये स्कीम को लॉन्च किया है रिसेंटली। इसको रिसेंटली लॉन्च किया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के जो सीएम हैं वो हैं भूपेश बघेल, भूपेश बघेल और गवर्नर है अनुसुईया उइके, अनुसुईया उइके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, World Telecommunication and Information Society Day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 17 मई को। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 17 मई। इसका थीम है 2020 का connected two thousand thirties I C Ts for the sustainable development goals. ये है थीम 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which has acquired Giphy a popular website for making and sharing animated images और जी आई एफ्स। यानी किस कंपनी के द्वारा एक पॉपुलर वेबसाइट को रिसेंटली एक्वायर किया गया है? ये जो वेबसाइट है ये शेयर करती है एनिमेटेड इमेजेस और जी आई एफ्स। इसको रिसेंटली किसने एक्वायर किया है? इसको रिसेंटली एक्वायर किया है फेसबुक ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन फेसबुक। फेसबुक जो है इसके द्वारा 9.99% जो स्टेक था वो भी परचेज किया गया है जियो का, रिलायंस जियो का इन्होंने स्टेक परचेज किया था 9.99%, ये भी याद रखिए। इसके जो सीईओ हैं वो है मार्क जकरबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एमडी कौन बने हैं जम्मू कश्मीर बैंक के, यानी जम्मू एंड कश्मीर जो बैंक है इसके जो न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं वो कौन बने हैं? इसके न्यू एमडी बने हैं जुबैर इकबाल। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Zubair Iqbal. Next question देखिए, International Day of Living Together in Peace किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है हर साल? ये हर साल 16 मई को ऑब्जर्व किया जाता है। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 16 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 30 number question, digital education initiatives for students called dash to be launched which will be an earmarked TV channel per class from 1 to 12, यानी 1 से लेकर 12 क्लास तक, 12 तक ये इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है, एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसमें ये ऑनलाइन टीवी चैनल के माध्यम से जो एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे। इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है P M E Vidya. Right answer इस क्वेश्चन का A option P M E Vidya. इसमें टोटल 12 D T H channel provide किए जाएंगे जिसके माध्यम से 1 से लेकर 12 क्लास तक जो स्टूडेंट्स हैं उनको ऑनलाइन तरीके से पढ़ाया जाएगा, स्टडी करवाई जाएगी। 12 डी टी एच चैनल्स को भी लॉन्च किया गया है। वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 17 मई को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 17 मई। इसका, इसका जो थीम है वो है know your numbers, know your numbers ये है थीम 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट देखिए, which has joined the UNESCO lead Global Education Coalition and launched a digital program delivering online learning content. यानी किस कंपनी के द्वारा यूनेस्को के साथ एक लॉन्च किया है एक प्रोग्राम जिसके माध्यम से ये डिजिटल प्रोग्राम है जिसके माध्यम से ये ऑनलाइन लर्निंग कंटेंट प्रोवाइड करेंगे सभी स्टूडेंट्स को। ये किस कंपनी के साथ मिलकर इन्होंने किया है? ये किया है एरिक्सन के साथ मिलकर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन एरिक्सन।
Next question देखिए तैंतीस number question, to which country has India provided thirty thousand Pathodetect COVID उन्नीस qualitative R T P C R test kits? यानी किस देश को इंडिया प्रोवाइड करेगा तीस हज़ार Pathodetect Covid उन्नीस qualitative R T P C R test kits? ये इंडिया प्रोवाइड करेगा नेपाल को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन नेपाल। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू और प्रेसिडेंट हैं विद्या देवी भंडारी और प्राइम मिनिस्टर हैं के पी ओली। के पी ओली ये हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ नेपाल। और काठमांडू जो है इसमें एक हेडक्वार्टर है सार्क का। सार्क का मुख्यालय है नेपाल की कैपिटल काठमांडू में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, National Restaurants Association of India जो है इनके द्वारा एक ऑनलाइन एक टेक प्लेटफॉर्म डेवलप किया जाएगा जिसके माध्यम से जो भी ऑनलाइन पेमेंट होगी वो की जा सकती है रेस्टोरेंट्स में। ये किसके साथ मिलके किया इन्होंने? ये किया है डॉट पे के साथ मिलके। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, डॉट पे के साथ मिलके इन्होंने एक, एक प्लेटफॉर्म डेवलप किया है जिसके माध्यम से अगर कोई पर्सन ऑनलाइन भुगतान करना चाहता है रेस्टोरेंट्स में वो कर सकता है। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option dot pay. Next question देखिए पैंतीस number question, in May 2020 the thirty fifth government of which country was sworn in at the Knesset parliament bringing an end to a fifty five zero eight day political impasse? यानी जो पैंतीसवीं गवर्नमेंट थी वो कौन बनी है, किस कंट्री में बनी है, जिसकी पार्लियामेंट का नाम है नेसेट, ये बनी है इसराइल की। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन इसराइल। इसराइल के न्यू प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, यानी पहले भी वही थे, इनको रिसेंटली री इलेक्ट किया गया है बी बेंजामिन नेतान्याहू। बेंजामिन नेतान्याहू जो हैं इनको इलेक्ट किया गया है, री इलेक्ट किया गया है as the prime minister of Israel. Israel की जो कैपिटल है वो है जेरूसलम। जेरूसलम। नाबार्ड जो बैंक है इसके द्वारा 1500 करोड़ रुपए जो है वो सैंक्शन किए गए हैं, अप्रूव किए गए हैं किस कोऑपरेटिव बैंक के लिए, यानी किस स्टेट का कोऑपरेटिव बैंक है जिसके लिए इन्होंने 1500 करोड़ रुपए अप्रूव किए हैं। ये बैंक है पंजाब का, यानी पंजाब कोऑपरेटिव बैंक के लिए इन्होंने 1500 करोड़ रुपए सैंक्शन किए हैं रिसेंटली। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन पंजाब। पंजाब के सीएम हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह और गवर्नर हैं VP Singh Badnore. VP Singh Badnore. Capital है पंजाब और हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सैंतीस number question, which company has announced the acquisition of the balance 25% stake in Kenya based Canon Chemicals Limited for an undisclosed sum? यानी किस कंपनी के द्वारा अनाउंस किया गया है ये एक्वायर करेंगे जो 25% स्टेक बचा हुआ था Kenya based Canon Chemicals Limited का। इन्होंने जो अमाउंट थी वो अनडिस्क्लोज डिस्क्लोज रखी है। ये किसने रिसेंटली एक्वायर किया है? ये किया है गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन गोदरेज ग्रुप। किसके द्वारा एक बुक लिखी गई है Wuhan diary dispatches from a quarantine city? इस बुक को लिखा किसने है रिसेंटली? इस बुक को लिखा है रिसेंटली फैंग फैंग ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन फैंग फैंग। इसमें जो भी लॉकडाउन रहा है उसके बारे में ये बुक लिखी गई है। जैसे, जैसे ये लॉकडाउन बीता है इसमें पूरी की पूरी जो लॉकडाउन सीरीज है उसके बारे में व्यक्त किया गया है। इसको लिखा है रिसेंटली फैंग फैंग ने।
National dengue day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? नेशनल डेंगू डे जो है ये हर साल 16 मई को मनाया जाता है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन 16 मई। कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है चरण पादुका? ये इनिशिएटिव है माइग्रेंट लेबरर्स के लिए। इसको लॉन्च किया है रिसेंटली एमपी गवर्नमेंट ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option MP. International museum day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? इंटरनेशनल म्यूजियम डे जो है ये हर साल 18 मई को ऑब्जर्व किया जाता है। इसका थीम है 2020 का museum for equality diversity and inclusion. ये है थीम 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी टीम है जिसके द्वारा Indian chess dot com league जीती गई है 2020 की? यानी 2020 की जो Indian chess dot com league हुई थी इसको रिसेंटली किसने जीता है? इसको रिसेंटली जीता गया है चेस गुरुकुल के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन चेस गुरुकुल के द्वारा इसको जीता गया है और इन्होंने फाइनल में हराया है सुपर किड्स की जो टीम थी, यानी रनर्स अप टीम रही है सुपर किड्स, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा पैंसठ सौ अट्ठानवे करोड़ जो रुपए हैं वो इन्वेस्ट किए गए हैं जियो का 1.34% स्टेक परचेज करने के लिए? ये रिसेंटली किसने इन्वेस्ट किए हैं ये अमाउंट? ये रिसेंटली अमाउंट इन्वेस्ट की है जनरल अटलांटिक ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जनरल अटलांटिक। इससे पहले 9.99% स्टेक परचेज किया था, जिसलिए जिसके लिए तैंतालीस हज़ार पाँच सौ चौहत्तर करोड़ रुपए जो हैं वो फेसबुक ने इन्वेस्ट किए थे रिलायंस जियो में। ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंपनी है जिसने अपना जो स्टेक था वो सेल कर दिया है गोल्डमैन सैक्स ग्रुप आईएनसी में? ये रिसेंटली किसने सेल किया है? इसको रिसेंटली सेल किया है बर्कशायर हैथवे आईएनसी ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Berkshire Hathaway INC. Next question देखिए, किसने पार्टिसिपेट किया है जो सेवेंटी थर्ड मीटिंग हुई थी वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की जो मीटिंग हुई थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया था इस मीटिंग में? इसमें इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया था हमारे हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन डॉक्टर हर्षवर्धन, ये इंडिया के हेल्थ मिनिस्टर हैं और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है Chandni Chowk new Delhi. Next question देखिए, जो गवर्नमेंट है ये इंप्लीमेंट करेगी for speeding up road construction in the border areas, यानी किस कमेटी के द्वारा एक रिकमेंड किया गया है कि जो बॉर्डर एरियाज हैं इसमें जो रोड बंद पड़े हैं इनको जल्दी से जल्दी कंस्ट्रक्ट किया जाए, ये किसने रिकमेंड किया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली किया था डीबी शेकातकर कमेटी ने, यानी डीबी शेकातकर कमेटी जो है इसने रिकमेंड किया था जो भी बॉर्डर एरियाज हैं इन पर जो भी रोड्स का काम बकाया हुआ है उसको जल्दी से जल्दी बनाया जाए, इसको रिकमेंड किया था डीबी शेकातकर कमेटी। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में जरूर आएगा।
कौन बने हैं जो National Real Estate Development Council जो है इसके जो डायरेक्टर जनरल बने हैं वो कौन बने हैं रिसेंटली? इसके जो डायरेक्टर जनरल बने हैं वो बने हैं राजेश गोयल। राजेश गोयल जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है as the director general of National Real Estate Development Council. इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option Rajesh Goyal. Next question देखिए 48 number question, two eastern coastal states of West Bengal and Orissa are bracing of which cyclone, यानी कौन सा साइक्लोन है जिसने रिसेंटली हिट किया है वेस्ट बंगाल को? बहुत सारा, बहुत सारी जो लैंडफॉल हुई है यहाँ पे इस साइक्लोन के कारण, इसका नाम क्या है? इस साइक्लोन का नाम है अम्फान। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन अम्फान। अगर आपसे पूछा जाए इस अम्फान को नाम किसने दिया है अम्फान, इस साइक्लोन को नाम दिया है अम्फान थाईलैंड ने। थाईलैंड ने नाम दिया था अम्फान, ये भी पूछा जा सकता है। According to the, according to a report by Comparison, who could potentially become the world's first trillionaire, यानी विश्व का पहला आदमी जो ट्रिलियनरी बनेगा वो कौन बनेगा? 2026 में बनेगा, ये बनेगा जेफ बेजोस। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जेफ बेजोस, ये अमेजॉन के मालिक हैं, ये आप सभी को पता होगा। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है इंडिया के कौन से पर्सन हैं जो 2033 से बनेंगे, यानी 2033 में बनेंगे, इंडिया के कौन से पर्सन हैं जो फर्स्ट ट्रिलियनरी बनेंगे, वो बनेगा मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी जो है ये बनेंगे 2033 में, ये याद रखिए आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has leave Walt Disney को company to become the CEO of TikTok, यानी इनसे पहले ये चीफ थे डिज्नी कंपनी के, अब ये बनेंगे टिकटॉक के न्यू सीईओ। आप सभी को पता है टिकटॉक जो कंपनी है वो है चाइना की। इसके न्यू सीईओ कौन बनेंगे? इसके जो न्यू सीईओ बनेंगे वो बनेंगे Kevin Mayer. Right answer इस क्वेश्चन का A option Kevin Mayer. Next question देखिए फिफ्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा एक, अ, first cyber security specific accelerator programme launch किया है जिनका नाम है हैक, यानी हैक प्रोग्राम को किसने रिसेंटली लॉन्च किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है कर्नाटका गवर्नमेंट ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option Karnataka. Next question देखिए, कौन सी कंट्रीज हैं जिनको इलेक्ट किया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसमें कौन से देश हैं जो चुने गए हैं? इसमें तीन कंट्रीज चुने गए हैं, एक है इंडिया, एक है बोट्सवाना, एक है कोलंबिया। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑल ऑफ the above, यानी उपरोक्त सभी, इंडिया, बोट्सवाना और कोलंबिया, इन सभी को इलेक्ट किया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है। क्या आप मुझे कमेंट में लिख के और बता सकते हो जो बाकी कंट्रीज हैं जिनको इलेक्ट किया गया है वो कौन से देश हैं? देखते हैं कौन बताता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के वो हैं टेड्रोस अधानोम, और इसका हेडक्वार्टर है जनेवा में, जनेवा है स्विट्जरलैंड में।
Next question देखिए, कौन सी सिटीज़ हैं यानी कितनी सिटीज़ हैं जिनको 5 स्टार रेटिंग दी गई है गार्बेज फ्री, यानी ये रिसेंटली एक सर्वे हुआ था गार्बेज फ्री सिटीज़ सर्वे, इसमें इंडिया की कौन कितनी सिटीज़ हैं जिनको रखा गया है गार्बेज फ्री सिटीज़ कैटेगरी में। ये इंडिया की टोटल सिटीज़ हैं 6 सिटीज़, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन 6 सिटीज़। ये कौन कौन सी सिटीज़ हैं? एक है छत्तीसगढ़ की सिटी, छत्तीसगढ़ की एक सिटी है जिसका नाम है अंबिकापुर। गुजरात की 2 सिटीज़ हैं राजकोट और सूरत। इंदौर है एमपी की, नावी मुंबई ये है महाराष्ट्र की और मैसूरू है कर्नाटका की। ये 6 सिटीज़ हैं जिनको डिक्लेयर किया गया है garbage free cities. Right answer इस क्वेश्चन का D option 6 cities. Next question देखिए, कौन सा, कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा एक कैंपेन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है back to school campaign. Back to school campaign जो है इसको रिसेंटली लॉन्च किया है एसर इंडिया ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन एसर इंडिया के द्वारा एक कैंपेन लॉन्च किया गया है back to school campaign. Next question देखिए, किस स्टेट के सीएम के द्वारा एक, एक डेडिकेटेड, एक यानी इन्फॉर्मेशन को सही तरीके से प्रोवाइड करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए इन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। ये सीएम है किस स्टेट के, इसे आप right to information act implement कर सकते हो। आपको बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी, वो भी समय पे। ये किस स्टेट के सीएम के द्वारा अनाउंस किया गया है? ये किया गया है पंजाब के सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन कैप्टन अमरिंदर सिंह। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इसके जो गवर्नर हैं वो हैं वीपी सिंह बदनौर। वीपी सिंह बदनौर इन्होंने एक डेडिकेटेड नंबर भी लॉन्च किया है, ये आप देख सकते हो। आप इस पर कॉल करके जो इन्फॉर्मेशन है वो कोविड उन्नीस के रिलेटेड हासिल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, युवराज खातीवाड़ा जो हैं ये मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस हैं और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन है किस देश के। इन्होंने एक पॉलिटिकल मैप लॉन्च किया है, रिसेंटली इशू किया है इन्होंने। ये फाइनेंस मिनिस्टर हैं नेपाल के। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन नेपाल के फाइनेंस मिनिस्टर हैं जिनके द्वारा एक पॉलिटिकल मैप लॉन्च किया गया है, रिसेंटली इशू किया गया है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Nepal. Next question देखिए, which of the following has become the world's first major sports competition to resume, यानी वर्ल्ड का पहला जो मेजर स्पोर्ट इवेंट होगा वो कौन सा होगा नेशन वाइड लॉकडाउन के बाद, ये कौन सा होगा? रिसेंटली अनाउंस किया गया है, ये होगा रिसेंटली अनाउंस किया गया है डी ऑप्शन बुंडेसलीगा। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन बुंडेसलीगा जो है ये होगा लॉकडाउन के बाद, ये अनाउंस किया गया है रिसेंटली। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन बुंडेसलीगा। इसके अलावा ये भी याद रखिए आप, ये होगा जर्मनी में, जर्मनी में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been selected as one of the hundred most influential, यानी जो सौ मोस्ट इन्फ्लुएंशियल सिख पर्सनैलिटीज़ हैं उसमें एक पर्सन है जिनको इलेक्ट किया गया है पूरे सिख ग्रुप में। ये कौन से पर्सन है जिनको रिसेंटली इलेक्ट किया गया है, चूज किया गया है? ये है मनमीत कौर। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन मनमीत कौर। मनमीत कौर जो हैं ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। ये हैं सिख पर्सनैलिटी जिनको सिलेक्ट किया गया है hundred most influential Sikh personality में से। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Manmeet Kaur.
World bee जो डे जो है ये हर साल 20 मई को मनाया जाता है। इसका जो थीम है 2020 का वो क्या रखा गया है? इसका थीम रखा गया है बी इंगेज्ड। बी इंगेज्ड जो है ये रखा गया है थीम 2020 ईयर के लिए वर्ल्ड बी डे का, विश्व मधुमक्खी दिवस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक रेल बोट को लॉन्च किया गया है, डेवलप किया गया है, किसने डेवलप किया है, यानी कौन सी रेलवे जोन है जिसके द्वारा एक रोबोटिक डिवाइस डेवलप किया गया है रेल बोट। इसको रिसेंटली डेवलप किया है, ये डेवलप किया है साउथ सेंट्रल रेलवे ने, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option south central railway zone जो है इसके द्वारा डेवलप किया गया है एक रोल रेल बोट, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसको सम्मानित किया गया है अलेक्जेंडर डैरिलेम्पल अवार्ड के लिए, यानी किस पर्सन को चूज किया गया है for the Alexander Dalrymple award के लिए। ये रिसेंटली चूज किया गया है डी ऑप्शन विनय वाधवार को, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन विनय वाधवार जो हैं इनको सिलेक्ट किया गया है for the Alexander Dalrymple award 2020 के लिए, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का D option Vinay Wadhwa. Next question देखिए, which country will provide USD two billion over two years to fight the corona pandemic, यानी कौन सा देश है जो प्रोवाइड करेगा दो बिलियन डॉलर यूएसडी डॉलर दो सालों के लिए कोरोना वायरस से सभी देशों को लड़ने के लिए। ये कौन से देश ने अनाउंस किया है? ये अनाउंस किया है चाइना ने। चाइना के जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग और कैपिटल है बीजिंग और करेंसी है रेनमिनबी, रेनमिनबी को युआन भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नाबार्ड जो बैंक है इसके जो न्यू चेयरमैन बनेंगे वो कौन बनेंगे? इसके जो न्यू चेयरमैन बनेंगे वो बनेंगे Govinda Rajulu Chintala. Right answer question का ए ऑप्शन गोविंदा राजुलू चिंताला जो हैं ये बनेंगे न्यू चेयरमैन ऑफ नाबार्ड। ये रिप्लेस करेंगे हर्ष कुमार भानवाला को, हर्ष कुमार भानवाला को। नेक्स्ट देखिए, which of the following has developed a new mobile app named the national test Abhyas, यानी कौन सी कंपनी है या ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा एक मोबाइल डेवलप की गई है जिसका नाम है नेशनल टेस्ट अभ्यास। इसको रिसेंटली डेवलप किया है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का D option national testing agency. इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, ये ऐप मेनली डेवलप की गई है फॉर जेई मेंस एग्जाम और जो नीट का एग्जाम होता है, इन दोनों एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपको बिल्कुल free of cost mock test provide किए जाएंगे, ये आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, under the Uttar Pradesh startup fund Yogi Adityanath hand over the first instalment of rupees fifteen crore to which of the following, यानी जो योगी आदित्यनाथ हैं इनके द्वारा एक किस्त रिलीज की गई है पंद्रह करोड़ रुपए की। ये इन्होंने किस ऑर्गेनाइजेशन को रिलीज की है? ये इन्होंने रिसेंटली रिलीज की है सिडबी को। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सिडबी। सिडबी के जो चीफ हैं यानी चेयरमैन है वो है मोहम्मद मुस्तफ़ा, मोहम्मद मुस्तफ़ा।
Next question देखिए, who has taken as CEO, यानी, अ, एच ई ओ जो हैं वो कौन बने हैं recently in an acting capacity and will therefore oversee demo to the first crewed mission of SpaceX, यानी स्पेस एक्स का एक मिशन है जिसका नाम है, अ, न्यू क्रू ड्रैगन कैप्सूल। इसके लिए जो एच ई ओ का अपॉइंट किया गया है वो किसे किया गया है? इसके रिसेंटली एच ई ओ जो अपॉइंट हुए हैं वो हुए हैं केन बोवरसॉक्स, केन बोवरसॉक्स। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन केन बोवरसॉक्स। जो स्पेस एक्स है ये स्पेस एजेंसी है एलोन मस्क की, एलोन मस्क की जो स्पेस एजेंसी है वो है स्पेस एक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the name of Indian Navy's indigenously made PPE kit made for enhancing comforts for the health workers under Indian conditions, यानी पीपीई किट को बनाया गया है, इसका नाम क्या रखा है, यानी इस, अ, इंडियन नेवी के द्वारा बनाया गया है इसको, इसका नाम क्या रखा है, इंडिया की जो कंडीशंस हैं उसके, उसको देखते हुए ये बनाया गया है ये पीपीई किट, इसका नाम रखा है नवरक्षक। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन नवरक्षक। प्रेसिडेंट कौन बने हैं इंडियन स्टील एसोसिएशन के? इंडियन स्टील एसोसिएशन के जो प्रेसिडेंट बने हैं वो बने हैं दिलीप ओमेन। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन दिलीप ओमेन जो हैं इनको इलेक्ट किया गया है as the president of Indian Steel Association. International tea day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है सी ऑप्शन 21 मई को। 21 मई को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनल चाय दिवस। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 21 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो डॉक्टर हर्षवर्धन हैं इनके द्वारा पार्टिसिपेट किया गया है जो नाम की जो मीटिंग हुई थी नॉन अलाइंड मूवमेंट की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से, इसमें पार्टिसिपेट किया था हमारे डॉक्टर हर्षवर्धन ने, हेल्थ मिनिस्टर ने। इसको चेयर किसने किया था, यानी किस कंट्री के हेल्थ मिनिस्टर के द्वारा इस, अ, मीटिंग को चेयर किया गया था? इसको चेयर किया था रिसेंटली अजरबैजान के हेल्थ मिनिस्टर ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option Azerbaijan. Next question देखिए, किन बुक्स को रिसेंटली लॉन्च किया गया है सीबीएसई के द्वारा, यानी कौन सी बुक्स हैं जिनको रिसेंटली प्रिपेयर किया है सीबीएसई ने, Central Board of Secondary Education ने रिसेंटली डेवलप किया है इन्होंने काफ़ी सारी बुक्स। एक तो है साइबर सेफ्टी हैंडबुक, एक है in pursuit of excellence a handbook for principals, एक बुक है जिसका नाम है twenty first century and skills. ये सभी बुक्स को रिलीज़ किया है, रिसेंटली लॉन्च किया है सीबीएसई ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ये option all A B and C. Carmen Reinhart जो हैं इनको चीफ इकोनॉमिस्ट के तौर पर अपॉइंट किया गया है किस बैंक के ग्रुप में, यानी किस बैंक के न्यू चीफ इकोनॉमिस्ट बनेंगे कार्मेन रिनहर्ट, ये बनेंगे वर्ल्ड बैंक के। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option World Bank. World Bank के जो चीफ हैं यानी प्रेसिडेंट हैं वो हैं डेविड मलपास, डेविड मलपास, और इसका हेडक्वार्टर है, अ, Washington DC में, वॉशिंगटन डीसी यूएसए की कैपिटल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन बने हैं as the chairman of World Health Organization executive board, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है इसमें जो चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं वो कौन अपॉइंट हुए हैं? ये बने हैं डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है as the chairman of the World Health Organization executive board, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option doctor Harshvardhan. Next question देखिए, which of the following has backed a cloud project with US Department of Defence, यानी किसके द्वारा पार्टनरशिप की गई है एक क्लाउड प्रोजेक्ट के लिए यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के साथ? ये किसने किया है रिसेंटली? ये किया है गूगल ने, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन गूगल। गूगल के जो सीईओ हैं वो हैं सुंदर पिचाई, सुंदर पिचाई। नेक्स्ट देखिए, Jammu Kashmir public service commission जो है इसके जो चेयरमैन बने हैं वो कौन बने हैं? इसके जो चेयरमैन बने हैं रिसेंटली वो बने हैं B R Sharma, B R Sharma. Next देखिए, इंटरनेशनल डे ऑफ बायोडाइवर्सिटी जो है ये हर साल किस डेट का ऑब्जर्व किया जाता है? इसको मनाया जाता है हर साल 22 मई को, यानी 22 मई का जो डे होता है ये मनाते हैं हम इंटरनेशनल डे फॉर बायोडाइवर्सिटी। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन 22 मई। इसका थीम है our solutions are in nature, our solutions are in nature. Next question देखिए, न्यू वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन बने हैं वर्ल्ड बैंक में, यानी वर्ल्ड बैंक जो ग्रुप है इसके जो न्यू वाइस प्रेसिडेंट और चीफ इकोनॉमिस्ट बने हैं वो कौन बने हैं रिसेंटली? ये बने हैं कार्मेन रिनहार्ट। कार्मेन रिनहार्ट जो हैं इनको अपॉइंट किया गया है एज द वाइस प्रेसिडेंट और chief economist World Bank group में, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 78 number question, which of the following IITs is going to set up centre of excellence on medical device and diagnostics, यानी कौन सा आईआईटी है जिसके द्वारा जिसके द्वारा एक सेटअप किया जाएगा centre of excellence on medical device and diagnostics, ये किसके द्वारा किया जाएगा? ये अनाउंस किया है रिसेंटली आईआईटी खड़गपुर ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option IIT Kharagpur. Next देखिए, कौन सी कौन से मिनिस्टर के द्वारा यानी किसके द्वारा एक केरला का एक कार्टून अकेडमी है जिसका नाम है ब्रेक द चेन, जिसको इनॉग्रेट किया गया है, यानी ब्रेक द चेन को किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है? ये एक कैंपेन है, इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया है, किसने किया है? इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किया है के के शैलाजा ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन के के शैलाजा। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इसका जो स्लोगन है वो भी याद रखिए, इस कैंपेन का जो स्लोगन है वो है S M S. S M S stand करता है स्टैंड करता है वॉश हैंड्स यूजिंग सोप और sanitiser, wear masks and keep social distancing. ये है एस एम एस की फुल फॉर्म, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन से देश हैं जिनको इंडिया का जो खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन है वो प्लान कर रहा है, ये सप्लाई करेंगे खादी फेस मास्क। ये कौन से देश को इंडिया प्रोवाइड करेगा? ये इंडिया प्रोवाइड करेगा यूएसए को, मॉरिशियस को और यूएई को, यानी उपरोक्त सभी को। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ये option all A B and C, इन सभी देशों को प्रोवाइड करेगा इंडिया। के वी आई सी जो खादी विलेज इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन है इसके द्वारा प्रोवाइड करे जाएंगे खादी वेस विलेज फेस मास्क। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए, इनके द्वारा एक सिल्क प्रोसेसिंग सेंटर भी सेटअप किया गया था गुजरात के सुरेंद्र नगर में, पटोला साड़ी के लिए किया गया था मेनली, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who among the following power lifters has have provisionally suspended for violating anti doping rules, यानी कौन से पावर लिफ्टर्स हैं जिनको सस्पेंड किया गया है क्योंकि इन्होंने वायलेट किए हैं एंटी डोपिंग जो रूल्स हैं उनको, इसीलिए इनको बैन किया गया है। ये हैं सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है D option, both A and B. Savita Kumari और अंकित सिसोदिया जो हैं इन्होंने बैड कंज्यूमेबल जो सब्सटेंस थे वो लिए थे, इनके कारण इनको बैन किया गया है recently world anti doping agency के द्वारा। वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का जो हेडक्वार्टर है वो है मॉन्ट्रियल कनाडा में। एक सॉन्ग रिलीज किया गया है जिसका नाम है जय टू भारतम। जय टू भारतम जो है ये मेनली आत्मनिर्भर भारत को प्रमोट करने के लिए सॉन्ग रिलीज किया गया है। इसको लिखा किसने है? इसको रिसेंटली लिखा है प्रसून जोशी ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Prasoon Joshi. Next question देखिए, एनटीपीसी जो है इसने एक प्रीलिमिनरी एग्रीमेंट साइन किया है किस कंपनी के साथ? ये रीन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, किस कंपनी के साथ मिलकर किया इन्होंने? ये इन्होंने किया है ओएनजीसी के साथ। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन ओएनजीसी। ओएनजीसी के जो चेयरमैन है वो हैं शशि शंकर, और जो national thermal power corporation limited है इसके जो चीफ हैं वो हैं गुरदीप सिंह, यानी चेयरमैन हैं गुरदीप सिंह। किस स्टेट के सीएम के द्वारा एक everybody will get employment scheme को लॉन्च किया गया है रिसेंटली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने। इसे राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन मध्य प्रदेश। नेक्स्ट देखिए, थॉमस जेफरसन यूनिवर्सिटी जो है फिलाडेल्फिया में, इन्होंने एक डील साइन की है, ये न्यू वैक्सीन को डेवलप करेंगे कोविड उन्नीस से लड़ने के लिए। ये किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर इन्होंने ये एक डील साइन की है? ये किया है इन्होंने भारत बायोटेक के साथ मिलकर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन भारत बायोटेक। आरबीआई जो है इन्होंने कितने करोड़ रुपए जो हैं वो एलओसी सैंक्शन किए हैं, अप्रूव किए हैं export import bank of India के लिए। ये फॉरेन ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने ये पैसा रिलीज किया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कितना पैसा किया है? ये किया है इन्होंने पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंपनी है जो इन्वेस्ट करेगा ग्यारह हज़ार तीन सौ सताहठ करोड़ रुपए जियो प्लेटफॉर्म में two point three two percent stake purchase करने के लिए? ये कौन सा कंपनी है जो करेगा? ये ग्रुप है के के आर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन के के आर जो ग्रुप है इसके द्वारा इन्वेस्ट किए जाएंगे ग्यारह हज़ार तीन सौ सताहठ करोड़ रुपए जियो प्लेटफॉर्म में। इसका जो शेयर है वो परचेज करेंगे two point three two percent stake. Next देखिए अठासी number question, who has won the Toyota five hundred at Darlington Raceway in May 2020, यानी टोयोटा 500 एट डर्लिंगटन रेसवे जो हुई थी इसको रिसेंटली मई 2020 में जीता किसने है? इसको रिसेंटली जीता है डैनी हैमलिन ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन डैनी हैमलिन जो हैं इनके द्वारा जीती गई है टोयोटा 500 एट डर्लिंगटन रेसवे मई 2020 में। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन डैनी हैमलिन।
World turtle day जो है यानी विश्व कछुआ दिवस जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 23 मई को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन 23 मई। नेक्स्ट देखिए, when is the United Nations International Day of End Obstetric Fistula observed, यानी International Day to End Obstetric Fistula Day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है हर साल, ये हर साल मनाया जाता है बी ऑप्शन 23 मई को, यानी 23 मई को हर साल मनाया जाता है International Day to End Obstetric Fistula. इसका थीम याद रखिए, end gender inequality and health inequalities and fistula now, ये है थीम 2020 के लिए। नेक्स्ट देखिए, who has been appointed by the World Bank to key position on climate change and disaster management in South Asia, यानी साउथ एशिया के लिए क्लाइमेट चेंज और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए एक चेयरमैन अपॉइंट किया गया है वर्ल्ड बैंक ग्रुप के द्वारा। किसे अपॉइंट किया गया है? ये किया गया है अब्बास झा को, अब्बास झा को। नेक्स्ट देखिए, जो फिक्की है इसकी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन एफ एल ओ, यानी फिक्की की ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है एफ एल एल ओ। इसके जो नेशनल प्रेसिडेंट बने हैं वो कौन बने हैं? रिसेंटली इसके जो नेशनल प्रेसिडेंट बने हैं वो बने हैं जनाबी फुकन। राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option Jahnavi Phukan. Next question देखिए, who among the following has launched the Ask Ayushman chatbot on WhatsApp, यानी किसके द्वारा एक लॉन्च किया गया है ask Ayushman chatbot? Ayushman chatbot को लॉन्च किया गया है व्हाट्सएप पर। इसको रिसेंटली लॉन्च किसने किया है? इसको लॉन्च किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने, हेल्थ मिनिस्टर ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option doctor Harshvardhan. Next question देखिए, ninety fourth number question, a rare palm endemic to the South Andaman Island is finding a second home in which state. एक रेयर पाम को डेवलप किया गया है यानी फाइंड किया गया है, ये साउथ अंडमान आइलैंड में फाइंड किया गया है। ये दूसरा होम है यानी दूसरा घर है जिसमें ये फाउंड किया गया है। ये कौन सी स्टेट में है जिसमें फाइंड किया गया है? ये है बी ऑप्शन केरला में। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन केरला। केरला के जो सीएम है वो है पिनराई विजयन और सीएम है, सीएम है पिनराई विजयन और गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक बुक लिखी गई है hop on my adventures on boats trains and planes. इस बुक को लिखा किसने है? इस बुक को रिसेंटली लॉन्च किया गया है। इस बुक को लिखा है रस्किन बॉन्ड ने, famous Indian author Ruskin Bond. Next देखिए, कौन सा देश है जिसके द्वारा एक न्यू स्पेस एजेंसी जो है डिफेंस यूनिट लॉन्च की गई है जिसका नाम है the space operations squadron part of self defence force to protect its satellites from threats. यानी किस कंट्री के द्वारा एक रिसेंटली स्पेस ऑपरेशंस स्क्वाड्रन को लॉन्च किया गया है सेल्फ डिफेंस फोर्स के लिए। ये प्रोटेक्ट करेगा सैटेलाइट को, जो भी इनके जो सैटेलाइट हैं थ्रेट से ये सेव करेगा। ये किसने लॉन्च किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है जापान ने। जापान की जो स्पेस एजेंसी है उसको बोलते हैं जाक्सा। इंडिया की स्पेस एजेंसी को बोलते हैं ISRO, Indian Space Research Organisation. China की स्पेस एजेंसी को बोलते हैं China की स्पेस एजेंसी का नाम है Chinese national space agency. Russia की स्पेस एजेंसी का नाम है रॉसकॉस्मस, रॉसकॉस्मस। और यूएसए की जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है नासा। इंडिया की स्पेस एजेंसी का नाम है ISRO, Indian space research organisation. इसके जो चीफ हैं यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के इसके जो चीफ हैं वो हैं डॉक्टर के सिवन। नेक्स्ट देखिए, जो मोहित बागल हैं इनकी मृत्यु है रिसेंटली मई 2020 में। ये कौन सी फील्ड से एसोसिएट थे? ये एसोसिएट थे एक्टिंग से। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। ये फेमस एक्टर थे एक रोहित मोहित बागल, इनकी मृत्यु है रिसेंटली। इन्होंने काफ़ी फिल्मों में काम किया था, जैसे फॉर एग्जांपल रेडी मूवी में इन्होंने अपनी परफॉर्म की थी, परफॉर्मेंस की थी मोहित बागेल ने, ये भी आप याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, कौन सी एथलीट है जो वर्ल्ड की हाईएस्ट एथलीट फीमेल एथलीट बन चुकी हैं, 2020 में ये डिक्लेयर की गई हैं। ये कौन सी एथलीट हैं? ये हैं नाओमी ओसाका। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन नाओमी ओसाका। क्या आप मुझे कमेंट में लिख के ये बता सकते हो नाओमी ओसाका जो कंट्री है वो कौन सी है, यानी कौन से देश से बिलोंग करते हैं नाओमी ओसाका। इसके अलावा इनकी जो टोटल हाईएस्ट पेड है वो कितनी है? 34 पॉइंट मिलियन, यानी 34.4 मिलियन डॉलर इनकी टोटल कमाई है एक साल की, जो रिसेंटली डिक्लेयर हुई है। कॉमनवेल्थ डे हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? कॉमनवेल्थ डे जो है यह हर साल ऑब्जर्व किया जाता है 24 मई को। 24 मई। टोटल जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज हैं वो है 54। लेटेस्ट मेंबर कौन बना था? मालदीव्स, फिफ्टी फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन। इंडिया की तरफ से जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव होंगे यूनाइटेड नेशंस में कोविड कोविड उन्नीस के चलते हुए, ये कौन होंगे, यानी किनको अपॉइंट किया गया है as the permanent representative the United Nations? Recently appoint हुए हैं टी एस तिरुमूर्ति। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन टी एस तिरुमूर्ति। ये रिप्लेस करेंगे सैयद अकबरुद्दीन को, यानी इनसे पहले थे सैयद अकबरुद्दीन, अब बनेंगे T S Tirumurti. Next question देखिए, 101 नंबर क्वेश्चन। साइंटिस्ट जो हैं इनको, इनके द्वारा वर्ल्ड की हाईएस्ट स्पीड जो है इंटरनेट की वो फाइंड की गई है। इस स्पीड के माध्यम से कितनी एच डी मूवीज़ को डाउनलोड किया जा सकता है विद इन वन सेकंड, यानी एक सेकंड से भी कम समय लगेगा, कितनी मूवीज़ को डाउनलोड किया जा सकता है। ये हम कर सकते हैं टोटल 1000 मूवीज़ को एक सेकंड से भी कम समय लगेगा। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन 1000। कौन सा बैंक है जिसके द्वारा एक स्पेशल फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम को लॉन्च किया गया है सीनियर सिटीजन्स के लिए? इस स्कीम का नाम रखा है इन्होंने senior citizen care FD scheme. इसको लॉन्च किसने किया है? इसलो इसको लॉन्च किया है रिसेंटली एचडीएफसी बैंक ने। एचडीएफसी बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में और इसके सीईओ हैं आदित्य पुरी, आदित्य पुरी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, कौन सी कंट्री है जिसके द्वारा एक ट्रीटी थी जिसका नाम है ओपन स्काईज ट्रीटी, इसको रिसेंटली लीव किया गया है, यानी इन्होंने डिसीजन लिया है ओपन स्काईज ट्रीटी को लीव करने के लिए। ये डिसीजन लिया है यूएसए की गवर्नमेंट ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन यूएसए। ये डिसीजन क्यों लिया है? क्योंकि इन्होंने फाइंड किया है जो रशिया है इस ट्रीटी का जो उल्लंघन था वो कर रहा है, यानी जो रूल एंड रेगुलेशन था उसके उल्लंघन कर रहा है ये रशिया, इसके कारण इन्होंने इस ट्रीटी को रिजाइन कर दिया है, लीव कर दिया है।
Next देखिए 104 नंबर क्वेश्चन, जेमी हैम्पटन जो हैं इन्होंने अपनी रिटायरमेंट अनाउंस की है ऑफिशियली। ये कौन सी गेम से एसोसिएट थे? ये एसोसिएट थे टेनिस से, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन टेनिस से एसोसिएट थे जेमी हैम्पटन। एक और खिलाड़ी थे जिसका नाम था अरिड्स अरेट्स एदुरिज, इन्होंने भी अपने रिटायरमेंट अनाउंस किया है। ये फुटबॉल के काफ़ी फेमस प्लेयर थे, इन्होंने सिक्स हाईएस्ट स्कोर बनाए थे, यानी छवें प्लेस पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर बनाए थे, एक सौ बहत्तर गोल्स इनके नाम है। नेक्स्ट देखिए किस स्टेट के सीएम के द्वारा एक श्रम सिद्धि कैंपेन लॉन्च किया गया है, जिसमें हर एक विलेज जो होगा वो कनेक्ट होगा इस कैंपेन के माध्यम से। इस, इसको किस स्टेट के सीएम के द्वारा लॉन्च किया गया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का C option Madhya Pradesh. Next question देखिए, who has launched NBA United Nations Development Programme India's biodiversity संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम इन मई 2020, यानी एनबीए यूएनडीपी इंडिया का एक बायोडाइवर्सिटी संरक्षण इंटर्नशिप प्रोग्राम है, इसको रिसेंटली लॉन्च किसने किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा। राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Prakash Javadekar. Next question देखिए एक सौ सात number question, who has been appointed as the president of the Delhi State Consumer Dispute Redressal Commission, यानी दिल्ली जो कंज्यूमर डिस्प्यूट रेड्रेसल कमीशन जो है इसके जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, अपॉइंट हुए हैं, वो कौन हुए हैं? इसके रिसेंटली प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं जस्टिस संगीता ढिंगरा सहगल। इसे राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन। नेपाल सिंह जो है इनकी मृत्यु है रिसेंटली 2020 में मई में। ये कौन सी फील्ड से एसोसिएट थे? इनकी जो फील्ड थी वो थी पॉलिटिक्स। ये काफ़ी फेमस पॉलिटिक्स थे, पॉलिटिशियन थे, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option politics. Three time Olympic champion भी रह चुके हैं और, अ, यानी ये, अ, हॉकी प्लेयर थे। सॉरी मैंने आपको गलत बता दिया, यहाँ पर ये एसोसिएट थे स्पोर्ट्स से, इसीलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन स्पोर्ट्स से एसोसिएट थे नेपाल सिंह, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन स्पोर्ट्स। ये तीन टाइम ओलंपिक चैंपियन भी रह चुके हैं और हाईएस्ट हॉकी प्लेयर थे बलवीर सिंह दोसांझ। यानी, अ, यानी जो नेपाल सिंह हैं, मैं आपको फिर से समझाता हूँ, जो नेपाल सिंह हैं इनकी मृत्यु हुई है मई 2020 में। ये क्या थे, एक ये एक काफ़ी फेमस पॉलिटिशियन थे, इनकी मृत्यु हुई है। एक और पर्सन थे जिनका नाम था बलवीर सिंह दोसांझ। बलवीर सिंह दोसांझ जो थे, जो थे ये एक स्पोर्ट्स पर्सन थे जिनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली। ये अलग-अलग पर्सन है दोनों, नेपाल सिंह भी और बलवीर सिंह दोसांझ भी, जिनके दोनों की मृत्यु हुई है। ये तीन टाइम ओलंपिक चैंपियन रह चुके हैं और हाईएस्ट हॉकी प्लेयर थे। आपसे पूछा जा सकता है बलवीर सिंह दोसांझ जो हैं इनकी मृत्यु है रिसेंटली, ये किस गेम से एसोसिएट थे? उसका आंसर होगा हॉकी।
Next देखिए जो 109 नंबर है हमारा question, the Indian Air Force will operationalize its number 18 squadron equipped with LCA Tejas aircraft in which city. यानी इंडियन एयरफोर्स जो है इनके द्वारा नंबर 18 स्क्वाड्रन जो है इसको ऑपरेशनलाइज किया गया है किस सिटी में? इसको रिसेंटली ऑपरेशनलाइज किया गया है कोयम्बटूर में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन कोयम्बटूर। नेक्स्ट देखिए इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 25 मई को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 25 मई को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है international missing children day. Next देखिए कौन सी स्टेट है जिसको एक टाइटल दिया गया है इंडस्ट्री यानी स्टेटस दिया गया है स्पोर्ट्स का, यानी इस स्टेट को अब बुलाया जाएगा स्पोर्ट्स इंडस्ट्री। ये कौन सी स्टेट है जिसको दिया गया है? ये रिसेंटली अनाउंस किया गया है, अ, मिजोरम गवर्नमेंट को, यानी मिजोरम की जो स्टेट है इसको रिसेंटली एक टाइटल दिया गया है, अ, स्पोर्ट्स इंडस्ट्री का। इसीलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ई ऑप्शन मिजोरम। मिजोरम की कैपिटल है ऐज़वाल और सीएम है जोरमथांगा, जोरमथांगा। नेक्स्ट देखिए एक अवार्ड दिया गया है prestigious inventor of the year award May 2020 में। ये किसे मिला है रिसेंटली? ये मिला है राजीव जोशी को। राजीव जोशी जो हैं इनको दिया गया है recently inventor of the year award May 2020 में। इसीलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राजीव जोशी। नेक्स्ट देखिए who has inaugurated the Indian dispute resolution centre in May 2020, यानी इंडियन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सेंटर जो है इसको इनॉग्रेट किया गया है मई 2020 में। इसको रिसेंटली इनॉग्रेट किसने किया है? इसको इनॉग्रेट किया है जस्टिस ए के सिकरी ने। जस्टिस ए के सिकरी ये सुप्रीम कोर्ट के फॉर्मर जज हैं ए के सिकरी, इनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है। नेक्स्ट देखिए which of the following has developed artificial intelligence based attendance application, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एक अटेंडेंस एप्लीकेशन डेवलप की गई है। इसको डेवलप किसने किया है? इसको रिसेंटली डेवलप किया है आरसीआई डीआरडीओ ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option RCI DRDO defence research development organisation. इसके जो चीफ है यानी चेयरमैन है वो हैं जति डॉक्टर, अ, जति सतीश रेड्डी, डॉक्टर एस सतीश रेड्डी, ये हैं चीफ ऑफ डीआरडीओ। नेक्स्ट देखिए वर्ल्ड थायराइड डे जो है ये हर साल डेट किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड थायराइड डे जो है ये हर साल 25 मई को ऑब्जर्व किया जाता है। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 25 मई। नेक्स्ट देखिए who has been selected for the prestigious United Nations Military Gender Advocate of the Year Award, यानी 2019 के लिए United Nations Military Gender Advocate of the Year Award दिया गया है 2019 के लिए। ये किसको मिला है रिसेंटली? ये अवार्ड मिला है रिसेंटली सुमन गवानी को। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सुमन गवानी, ये इंडियन आर्मी के एक ऑफिसर हैं सुमन गवानी, इनको ये अवार्ड दिया गया है।
HIL जो है ये 25 टन पेस्टिसाइड्स प्रोवाइड करेगा, सप्लाई करेगा, किस देश को करेगा, ताकि जो, अ, टिड्डी होती है उससे जो फसलें ख़राब होती हैं उनको बचाया जाएगा इस पेस्टिसाइड से। ये, ये एच आई एल, अ, किसको प्रोवाइड करेगा, कौन से देश को प्रोवाइड करेगा? ये एच आई एल प्रोवाइड करेगा, रिसेंटली अनाउंस किया गया है, ये प्रोवाइड करेगा एच आई एल ईरान को। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन ईरान। ईरान की जो कैपिटल है वो है तेहरान और प्राइम मिनिस्टर हैं हसन रूहानी। हसन रूहानी ये है प्रेसिडेंट ऑफ ईरान। नेक्स्ट देखिए 118 नंबर क्वेश्चन, कौन सा इंस्टीट्यूशन है यानी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा सस्पेंड किया गया है टेम्परेरी बेस्ड पर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन का यूज़, यानी ट्रायल बेसिस पर इन्होंने इसको सस्पेंड कर दिया है क्योंकि इन्होंने फाइंड किया है इससे काफ़ी सारे जो हैं वो साइड इफेक्ट हो सकते हैं। जो भी पेशेंट है कोविड उन्नीस के उनको काफ़ी सारे साइड इफेक्ट हो सकते हैं इस, अ, इस दवाई से, यानी हाइड्रोक्सो, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन से। इसको किसने रिसेंटली सस्पेंड किया है? इसको रिसेंटली सस्पेंड किया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में और इसके चीफ हैं doctor, अ, S doctor Tedros Adhanom. Tedros Adhanom जो हैं ये इथोपिया देश से हैं और इसके, इसमें एक इंडिया के एक चीफ साइंटिस्ट हैं M Soumya Swaminathan, M Soumya Swaminathan. Next question देखिए, who has been nominated as the official minutes recorder for the all executive committee meeting of the Indian Olympics Association, यानी इंडिया की तरफ से एक एग्जीक्यूटिव कमेटी बनाई गई है, इसमें एक ऑफिशियल मिनट्स रिकॉर्डर बनेंगे, वो कौन बनेंगे? ये रिसेंटली अनाउंस किया गया है राकेश गुप्ता को। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन राकेश गुप्ता। नेक्स्ट देखिए, समा-, स्वामी रामदेव जो हैं, स्वामी बाबा रामदेव योगा गुरु, इनके द्वारा एक ऐप लॉन्च की गई है। इसके माध्यम से आप दस हज़ार की जो डेली ट्रांजेक्शन है वो कर सकते हैं। एवरेज है दस हज़ार की। इस ऐप का नाम क्या रखा है इन्होंने? इस ऐप का नाम रखा है ऑर्डर मी। ऑर्डर मी ये इन्होंने ना-, नाम रखा है इस ऐप का। नितिन गडकरी जो हैं इन्होंने एक टनल का उद्घाटन किया है, यानी इनॉग्रेशन किया है एक टनल का। ये जो चारधाम कनेक्टिविटी है उसमें काफ़ी हेल्प, हेल्प प्रोवाइड करेगी। ये रिसेंटली चंबा में किया गया है, यानी ब-, चंबा के नीचे से ये टनल बनेगी। रिसेंटली अनाउंस किया है नितिन गडकरी जो हमारे रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा इसको अनाउंस किया गया है। इसकी जो लेंथ होगी वो कितने मीटर की होगी? इसकी लेंथ होगी टोटल 440 मीटर की। राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन चार सौ चालीस मीटर। नेक्स्ट देखिए, Who among the following has launched his own grooming and personal care brand FRSH, यानी किसके द्वारा एक अपना खुद का grooming and personal care brand launch किया गया है जिसका नाम इन्होंने रखा है FRSH। इसको रिसेंटली लॉन्च किया है सलमान खान ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सलमान खान।
Next question देखिए 123 number question, which country has emerged triumphant, यानी कौन सा कंट्री है जिसके द्वारा जीता गया है यूएफा ई यूरो 2020, इसको जीता है रिसेंटली किस कंट्री ने? इसको रिसेंटली जीता है इटली ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन इटली। इटली ने जीता है इस कप को, रिसेंटली हुआ था जो यूएफा ई यूरो कप, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Italy. Next question देखिए, which has announced to launch the Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana, यानी किसके द्वारा लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना। ये एक मॉडिफाइड स्कीम है 2020 की, इसको रिसेंटली लॉन्च किसने किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है एल आई सी इंडिया ने, यानी life insurance corporation of India. इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option L I C India. इसकी जो चेयरमैन है वो है एम आर कुमार, यानी एल एल आई सी के जो चेयरमैन है वो है M R Kumar. Next question देखिए, जियो प्लेटफॉर्म के लिए जो एडिशनल डायरेक्टर बने हैं वो कौन बने हैं रिसेंटली? रिसेंटली अनाउंस किया गया है अनंत अंबानी को, ये यंगेस्ट सन है मुकेश अंबानी के। राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Anant Ambani. Next question देखिए 126 number question, which of the following has renamed its wide field infrared survey telescope in his honour of Nancy Grace Roman, यानी किस स्पेस एजेंसी के द्वारा इनका एक टेलीस्कोप था जिसका नाम था wide field infrared survey telescope, इसका नाम अब होगा नैन्सी ग्रेस रोमन टेलीस्कोप। ये रिसेंटली किस स्पेस एजेंसी ने अनाउंस किया है? ये रिसेंटली अनाउंस किया है नासा ने। ये स्पेस एजेंसी है यूएसए की। ये राइट आंसर इस क्वेश्चन का ई ऑप्शन नासा। नासा के जो चीफ हैं वो हैं जिम ब्राइडनस्टाइन, जिम ब्राइडनस्टाइन। इसके अलावा आप ये भी याद रखिए जो नैन्सी ग्रेस हैं ये फर्स्ट, यानी जो नैन्सी ग्रेस हैं ये फर्स्ट चीफ एस्ट्रोनॉमर थी नासा की, चीफ एस्ट्रोनॉमर थी नासा की, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी कंपनी है जिसके द्वारा एक एक्वायर किया गया है एम्स्टर्डम एक कंपनी है जिसका नाम है इलेक्ट्रिक स्कूटर मेकर एटर्गो, इसको किसने रिसेंटली एक्वायर किया है? इसको रिसेंटली एक्वायर किया है ओला इलेक्ट्रिक मोबिलिटी ने। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का B option Ola electric mobility company जो है इसके द्वारा एक्वायर किया गया है इलेक्ट्रिक स्कूटर मेकर कंपनी एटर्गो को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेरियासामी जो है, पेरियासामी कुमारन, इनको हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया है किस देश के लिए, यानी किस देश के लिए इंडिया के नेक्स्ट हाई कमिश्नर होंगे पेरियासामी कुमारन, ये होंगे इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर, अ, सिंगापुर में। इसी राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Singapore. Next question देखिए एक सौ उनतीस number question, which of the following has imposed a penalty of rupees seven lakh on N H I A, यानी national highways authority of India जो है इसके ऊपर सात लाख रुपए का जो है वो फाइन लगाया है किस ऑर्गेनाइजेशन ने? ये रिसेंटली लगाया है किस ऑर्गेनाइजेशन ने लगाया है? इसको रिसेंटली लगाया है सेबी ने, security and exchange board of India के द्वारा। इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं अजय त्यागी। अजय त्यागी जो हैं वो हैं chairman of, uh, SEBI, security and exchange board of India.
Next question देखिए 130 number question, name the artificial intelligence based chatbot launch by National Payments Corporation of India to create awareness around its product like FASTag. यानी एक आई ए आई बेस्ड चैटबॉट को लॉन्च किया गया है, इसका नाम क्या है? इसको recently National Payments Corporation of India के द्वारा लॉन्च किया गया है। इसमें काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, अवेयरनेस फैलाई जाएगी। जो फास्टैग हैं, जिससे जो ऑनलाइन टोल प्लाजाज हैं उससे ऑनलाइन भुगतान होता है, फास्टैग, रुपए, रुपए कार्ड, यूपीआई, ये सभी जो हैं इन पर काफ़ी सारा, काफ़ी सारा जो क्रिएट करेंगे ये अवेयरनेस। इसका नाम क्या रखा है इन्होंने? इसका नाम रखा है पाई। इसके राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन पाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 131 number question, who has announced a new story called the Lakabog to entertain children. यानी किस के द्वारा एक न्यू स्टोरी लॉन्च की गई है जिसका नाम है द लकाबोग। ये जो बच्चे हैं इनको एंटरटेन करेगा कोरोना वायरस के चलते हुए, लॉकडाउन के चलते हुए। ये किसने रिसेंटली लॉन्च किया है? इसको रिसेंटली लॉन्च किया है जे के राउलिंग ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option J K Rowling. Next question देखिए, वर्ल्ड मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे जो है ये हर साल 28 मई को मनाया जाता है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 28 मई। इसका थीम है periods in pandemic, periods in pandemic. तीन मैं आपको इंपॉर्टेंट ऑबिचुरी बताता हूँ जिनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली इन 15 दिनों में। सबसे पहले हैं मुस्तफ़ा हुसैन। मुस्तफ़ा हुसैन जो हैं ये उर्दू राइटर थे और इनको पद्मश्री मिला हुआ था। इनकी मृत्यु हुई है मई 2020 में हैदराबाद में। इनको पद्मश्री कब मिला था? 2007 में मिला था। उसके बाद नेक्स्ट हैं आर शनमुगम। आर शन, शन, शनमुगम जो हैं ये फॉर्मर तमिलनाडु के फुटबॉलर थे और कोच थे फुटबॉल के। इनकी मृत्यु है रिसेंटली। विमल गांधी, विमल गांधी जो थे ये थे president of income tax appellate tribunal. इनकी भी मृत्यु हुई है मई 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 133 नंबर क्वेश्चन, जो आरोग्य सेतु ऐप है ये वर्ल्ड की highest largest contact tracing app बन गई है। इस, इसके जो डाउनलोड हुए हैं टोटल 11 करोड़ 40 लाख डाउनलोड हुए हैं। कितने दिनों में? यानी 11 करोड़ 40 लाख टोटल डाउनलोड हो चुके हैं। कितने दिनों में इतने ये डाउनलोड हैं वो देखे गए हैं। इसके लिए टोटल दिन लगे हैं 40 दिन। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 40 दिन। न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं? केरला के, यानी केरला के न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं? केरला के जो न्यू सेक्रेटरी बने हैं चीफ सेक्रेटरी वो बने हैं विश्वास मेहता। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन विश्वास मेहता। शेहन मधुशंका जो हैं इनको सस्पेंड किया गया है all forms of cricket with immediate effect. ये कौन से देश से एसोसिएट करते हैं, यानी कौन से देश के प्लेयर हैं शेहन मधुशंका? ये प्लेयर हैं श्रीलंका के, यानी श्रीलंकन प्लेयर हैं शेहन मधुशंका। इनको बैन किया गया है रिसेंटली। इसीलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन श्रीलंका।
Next question देखिए, who has been selected by the banks board bureau as CMD, यानी बैंक्स बोर्ड ब्यूरो जो है इसके द्वारा अपॉइंट किया गया है, सिलेक्ट किया गया है सीएमडी। ये अपॉइंट करेंगे सीएमडी ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के लिए। ये किसको सिलेक्ट किया गया है रिसेंटली? ये सिलेक्ट किया गया है एस एन राजेश्वरी को। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option S N Rajeshwari. Next question देखिए, किसको सस्पेंड किया गया है फीफा के द्वारा 90 दिनों के लिए, यानी 90 दिनों के लिए फीफा के द्वारा सस्पेंड किया गया है क्योंकि इन पर चार्जेस लगे थे सेक्सुअल असॉल्ट के लिए। ये कौन से प्लेयर हैं जिनको रिसेंटली सस्पेंड किया गया है 90 दिनों के लिए? ये हैं वेस जीन बाट। इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का A option Wes Jean Bart. FIFA जो है ये ऑफिशियल बॉडी है, फुटबॉल के जो मैच वगैरह होते हैं इंटरनेशनल लेवल के वो कंडक्ट करवाता है फीफा। इसीलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का A option Wes Jean Bart. FIFA के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं Gianni Infantino, Gianni Infantino. Next question देखिए, कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा 800 किलोमीटर का एक रोड डेवलप किया गया है, हर्बल रोड्स, ये डेवलप किया गया है यूपी गवर्नमेंट के द्वारा। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन यूपी। इसमें दोनों साइड जो होगा पौधे लगाए जाएंगे हर्बल के, यानी बीच में सड़क होगी, 800 किलोमीटर का रोड होगा, दोनों साइड पे जो होंगे वो पेड़ लगाए जाएंगे हर्बल के लिए, यानी जैसे फॉर एग्जांपल पीपल, नीम, इस तरह के पेड़ लगाए जाएंगे जिससे जो दवाइयाँ हैं अश्वगंधा, इस तरह के जो पेड़ हैं वो लगाए जाएंगे ताकि जो दवाइयाँ हैं वो इससे तैयार हो सकें। ये लॉन्च किया है रिसेंटली यूपी गवर्नमेंट ने। कौन सा बैंक है जिसने 177 मिलियन डॉलर्स का जो लोन है वो दिया है? ये करेंगे 450 किलोमीटर की जो स्टेट हाईवेज हैं उनको अपग्रेड करेंगे महाराष्ट्र में। ये कौन सा बैंक है जिसके द्वारा ये लोन प्रोवाइड किया जाएगा? ये रिसेंटली अनाउंस किया गया है एडीबी के द्वारा, एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसके जो प्रेसिडेंट है वो है मसत्सुगु आसाकावा और इसका हेडक्वार्टर है मनीला, फिलीपींस की कैपिटल में। नेक्स्ट देखिए, अर्जुन अवार्ड के लिए किसे सम्मानित किया जाएगा, यानी किसको नॉमिनेट किया गया है अर्जुन अवार्ड के लिए नेशनल फेडरेशन के द्वारा मई 2020 में? ये किया गया है, रिसेंटली किया गया है मीराबाई चानू को और पूनम यादव को। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है वो है डी ऑप्शन। 140 नंबर क्वेश्चन का आंसर है D option, both A and B. Mirabai Chanu और पूनम यादव दोनों को रिसेंटली डिक्लेयर किया गया है for the Arjun award international sorry national federation of India के द्वारा। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का D option, both A and C. Next देखिए, न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है एनडीबी, इसके जो न्यू प्रेसिडेंट होंगे वो कौन होंगे? न्यू प्रेसिडेंट रिसेंटली इलेक्ट हुए हैं मार्कोस ट्रॉइजो। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन। मार्कोस ट्रॉइजो जो है इनको रिसेंटली इलेक्ट किया गया है as the new president of new development bank. इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन मार्कोस ट्रॉइजो। ये रिप्लेस करेंगे के वी कमत को, के वी कमत को रिप्लेस करेंगे।
Next question देखिए 142 number question, with which of the following has the European Commission joined forces to launch, यानी किस के साथ मिलके जो यूरोपियन कमीशन है इन्होंने एक सेफ होम कैंपेन को लॉन्च किया है टू सपोर्ट वुमेन्स, वुमेन्स को सपोर्ट करने के लिए और बच्चों का जो रिस्क है उसको रिड्यूस करने के लिए। ये किसके साथ मिलके किया इन्होंने? ये किया है इन्होंने फीफा के साथ और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का both A and B. International day of United Nations peace keepers ये कब ऑब्जर्व किया जाता है, किस डेट का ऑब्जर्व किया जाता है? हर, हर साल, ये हर साल मनाया जाता है 29 मई को। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 29 मई। इसका थीम भी याद रखिए, women in peace keeping are keys to peace, यानी women in peace keeping are key to peace, ये है थीम 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट देखिए, women peace keepers from which country, country, यानी वुमेन की पीस कीपर जो हैं ये किस देश से हैं जिनको recently United Nations military gender advocate of the year declare किया गया है 2019 के लिए, यानी एक अवार्ड दिया जाएगा United Nations military gender advocate of the year 2019 award. ये किस, अ, देश के दो, अ, किस देश के दो पीस कीपर्स हैं, वुमेन्स पीस कीपर्स हैं? ये हैं इंडिया और ब्राज़ील के। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन इंडिया और ब्राज़ील। इंडिया के एक पर्सन जिनको ये सम्मानित किया गया है वो है सुमन गवानी, सुमन गवानी। और ब्राज़ील के हैं एक मोंटेरो, ब्राज़ील के हैं एक Monteiro de Castro, Monteiro de Castro. इन दोनों को सम्मानित किया जाएगा इस अवार्ड से। ये दोनों हैं इंडिया और ब्राज़ील से, इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been awarded the Christophe Mariex prize, यानी किसको सिलेक्ट किया गया है for the Christophe Mariex prize for her work for the Durban based centre for the AIDS programme, यानी इन्होंने एड्स प्रोग्राम के लिए काफ़ी ज़्यादा अवेयरनेस फैलाई थी साउथ अफ्रीका में, इसके लिए इनको ये अवार्ड दिया जाएगा क्रिस्टोफ मैरियक्स प्राइज 2020 के लिए। ये किसको सिलेक्ट किया गया है रिसेंटली? ये सिलेक्ट किया गया है क्वारिशा अब्दुल करीम को। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन, क्वारिशा अब्दुल करीम जो है इनको सिलेक्ट किया गया है इस अवार्ड के लिए, इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, ओलंपिक चैनल कमीशन जो है इसके जो मेंबर बने हैं वो कौन बने हैं रिसेंटली? ओलंपिक चैनल कमीशन के जो मेंबर बने हैं रिसेंटली वो बने हैं नरेंद्र ध्रुव बत्रा। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का B option Narendra Dhruv Batra. Indian Olympic Commission जो है इसके लिए प्रेसिडेंट हैं नरेंद्र ध्रुव बत्रा। नेक्स्ट देखिए, जो 22वीं मीटिंग हुई थी यानी financial stability and development council जो हुई है मई 2020 में, इसको जो चेयर किया था वो किसने किया था? इंडिया की तरफ से ये चेयर किया गया था, ये किया था चेयर निर्मला सीतारमन ने। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, निर्मला सीतारमन के द्वारा इस मीटिंग को चेयर किया गया था। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन निर्मला सीतारमन। ये हमारे इंडिया की फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, ये भी याद रखिए।
International day of action for women's health ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है हर साल? ये हर साल मनाया जाता है 28 मई को। इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन 28 मई को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है international day of action for women's health. इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन 28 मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट नॉन इंडियन कौन बने हैं जिनको अपॉइंट किया गया है as the CEO of Wipro. Wipro company जो है इसके न्यू सीईओ बने हैं, नॉन इंडियन बने हैं, ये बने हैं थेरी डेलापोर्टे। इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन थेरी डेलापोर्टे जो है इनको अपॉइंट किया गया है as the new non Indian CEO of Wipro. Wipro company जो है ये एक इंडिया की कंपनी है, इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं अजीम प्रेम जी। अजीम प्रेम जी की कंपनी है विप्रो, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट देखिए, किस स्टेट के सीएम के द्वारा एक रोजगार सेतु स्कीम को लॉन्च किया गया है रिसेंटली? किस स्टेट के सीएम के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है? एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन मध्य प्रदेश के सीएम के द्वारा रोजगार सेतु स्कीम को लॉन्च किया गया है रिसेंटली। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का B option Madhya Pradesh. Next question देखिए, the first domestically developed unmanned helicopter AR-500C of which country focused on plateau operations recently made its maiden flight. यानी पहला जो डोमेस्टिकली डेवलप्ड अनमैन्ड हेलीकॉप्टर है जिसका नाम है ए आर फाइव हंड्रेड सी, इसको किस कंट्री के द्वारा डेवलप किया गया है रिसेंटली? इसको रिसेंटली डेवलप किया है चाइना ने। इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन चाइना। चाइना की कैपिटल है बीजिंग और चाइना की स्पेस एजेंसी को बोलते हैं सी एन एस ए और प्रेसिडेंट हैं Xi Jinping. World digestive health day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे जो है ये हर साल मनाया जाता है 29 मई को। इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन उनतीस मई। वर्ल्ड हेल्थ डे जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, देखते हैं कौन बताता है। इसका थीम भी याद रखिए, गट माइक्रोब माइक्रोब आ ग्लोबल पर्सपेक्टिव, ये है थीम 2020 ईयर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एक सौ तिरपन number question, which country hosted the meeting of the heads of tax authorities of the BRICS countries in May 2020? यानी कौन सा देश है जो ब्रिक्स कंट्रीज का जो टैक्स अथॉरिटीज के जो हेड्स होते हैं, इनकी जो हेड्स होते हैं इसको होस्ट किया गया है, इसकी मीटिंग्स हो, इसको रिसेंटली किसने होस्ट किया है? इसको रिसेंटली होस्ट किया है रशिया ने। राइट आंसर इस क्वेश्चन का D option Russia. Next question देखिए एक सौ चौरंजा number question, where was the foundation stone for a missile park Agni Prashtha laid by C M D Rajesh Devnath commanding officer? यानी किसके द्वारा एक फाउंडेशन स्टोन रखा गया है मिसाइल पार्क का, अग्निप्राष्ठ का, यानी मिसाइल पार्क है जिसका नाम है अग्निप्राष्ठ का, इसका उद्घाटन रखा गया है, फाउंडेशन स्टोन रखा गया है राजेश देवनाथ के द्वारा। ये कमांडिंग ऑफिसर हैं। ये कहाँ पर रखा गया है? ये रखा गया है I N S Kalinga में। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन I N S Kalinga. ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है विशाखापट्टनम में, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश।
कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा 300 करोड़ रुपए का जो है स्पेशल फाइनेंशियल पैकेज अनाउंस किया गया है for new government jobs accelerate करने के लिए विलेजेस में, यानी गांव में न्यू जॉब्स को स्टार्ट करने के लिए ये अनाउंस किया है। किस स्टेट ने ये अनाउंस किया है ये पैसा? ये किया है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का C option Tamil Nadu. Next question देखिए, जो सेंटर है इसने 445 करोड़ रुपए रुपीज़ जो हैं वो अनाउंस किए हैं फॉर the जल जीवन मिशन के लिए दो हज़ार बीस इक्कीस ईयर के लिए। किस स्टेट के लिए इन्होंने ये किए हैं? ये रिसेंटली अनाउंस किए गए हैं छत्तीसगढ़ के लिए। राइट आंसर इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के लिए किए गए हैं। इसके अलावा जल शक्ति अभियान जो है इंडिया ने चलाया था, जिसमें 2024 तक इंडिया के हर हाउस होल्ड तक साफ ड्रिंकेबल वाटर पहुंचाया जाएगा 2024 तक। इसके लिए एक मिनिस्टर भी बनाया गया था, जो बने थे इसके मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत। इनकी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो है Jodhpur Rajasthan, Jodhpur Rajasthan. International Everest day जो है ये हर साल किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? इंटरनेशनल एवरेस्ट डे जो है ये हर साल मनाया जाता है उनतीस मई को। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन उनतीस मई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन बने हैं इंडिगो कंपनी के? यानी इंडिगो कंपनी जो है इसके जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बने हैं वो कौन बने हैं? इसके रिसेंटली इंडिपेंडेंट डायरेक्टर बनाया गया है वेंकटरमणी सुमंत्रन को। इसी राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन वेंकटरमणी सुमंत्रन जो है इनको अपॉइंट किया गया है as the independent director of the IndiGo. इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो किरणजीत कौर हैं इनको बैन किया गया है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के द्वारा। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मॉन्ट्रियल कनाडा में। इनको बैन किया गया है क्योंकि इनका जो केस था वो पॉजिटिव पाया गया है, यानी इन्होंने कंज्यूम किए थे जो बैड सब्सटेंस हैं उनको कंज्यूम किया था। दोहों में इनका टेस्ट, टेस्ट किया गया था, ये पॉजिटिव आया था। इनको कितने सालों के लिए बैन किया गया है? इनको चार सालों के लिए बैन किया गया है। इसलिए राइट आंसर हमारा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन चार साल। क्या आप मुझे कमेंट में लिख के ये बता सकते हो किरणजीत कौर की जो गेम है वो कौन सी है, यानी कौन सी स्पोर्ट्स से एसोसिएट हैं किरणजीत कौर? देखते हैं कौन बताता है। इंपॉर्टेंट ऑबिचुरी बताता हूँ, जो चार पांच लोग हैं जिनकी मृत्यु हुई है रिसेंटली। फेमस एस्ट्रोलॉजर हैं जिनका नाम है बेजन दारूवालिया, इनकी मृत्यु है रिसेंटली मई 2020 में। एक लिरिक्स्ट थे जिनका नाम, नाम था जोगेश गौर, इनकी मृत्यु हुई है मई 2020 में। इन्होंने काफ़ी सारे जो सॉन्ग थे वो लिखे थे, कहीं दूर जब हम जब दिन ढल जाए ये लिखा था एक, तो एक ज़िंदगी कैसी है पहेली ये लिखा था। एक फॉर्मर सीएम थे छत्तीसगढ़ के जिनका नाम था अजीत जोगी, अजीत जोगी फॉर्मर सीएम थे छत्तीसगढ़ के, इनकी मृत्यु है रिसेंटली। प्रेजेंट में कौन है? भूपेश बघेल, भूपेश बघेल और गवर्नर है अनुसुईया उइके। और उसके बाद है एक एमपी थे वीरेंद्र कुमार और राज्यसभा से एमपी भी थे। और केरला की एक सोशलिस्ट पॉलिटिक्स है जिसका नाम था डॉयन, यानी डॉयल डॉयन ऑफ कैलेडा कैनना Doyen of Kerala's socialist politics, इनकी मृत्यु है मई 2020 में। नेक्स्ट देखिए कल्पना मोरपारिया, ये चेयरमैन थे जेपी मॉर्गन साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया के लिए। इन्होंने रिजाइन किया है अपनी पोस्ट से। कौन रिप्लेस करेंगे इनको? इनको रिप्लेस करेंगे लियो पुरी। इसलिए राइट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन लियो पुरी। सो ये थे बेस्ट 160 क्वेश्चंस बेस्ट करंट अफेयर्स के पार्ट सेकंड के, जो हमने काफ़ी डिटेल में कवर करने की कोशिश की है। अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wifi Education से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इस तरह की सबसे डिटेल में वीडियोस आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर प्रोवाइड की जाती हैं और भी, वो भी बेस्ट क्वालिटी की। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये एक तरह की रिवीजन वीडियो होती है, यानी आपको एग्जाम से पहले इस वीडियो को देखने जा देख के जाना होता है। ये एक तरह की रिवीजन वीडियो होती है, यानी डेली के जो डेली Current Affairs होते हैं वो आपको सुबह पाँच बजे मिलते हैं। ये एक तरह का रिवीजन वीडियो होता है। जब आपका एग्ज़ाम होगा तो आपको इस सीरीज़ को देख के जाना है, यानी टू एक्स पर आप इस सीरीज़ को देख सकते हो। आपको सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे याद हो जाएंगे जब आप जब आप तीन से चार बार इस वीडियो को रिवाइज़ करोगे। तीन से चार बार आप जब आप इस वीडियो को रिवाइज़ करोगे आपको सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं वो हमेशा के लिए याद हो जाएंगे। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education.